क्या कुछ हुआ है बीते हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, कौन से महत्वपूर्ण ट्रिगर्स हैं जिन पर रखनी है इस हफ्ते नजर, सब बताने के लिए मेरे सहयोगी दीपांशु स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, मॉर्निंग। कच्चा तेल लुढ़क गया है जो कि अच्छी बात है, राहत की बात है, लेकिन आ, क्या हुआ है बीते हफ्ते बाकी मार्केट्स में?
हम्म एब्सोल्युटली थोड़ा कंसोलिडेशन वाला पिछले हफ्ता हमने भी वैसे देखा था Global Markets के लिए, हमारे मार्केट्स में भी थोड़ा एक्शन एक्शन ही हुआ और फ्राइडे को थोड़ा मुनाफा वसूली बाजार में आपने आती हुई देखी।
हम्म।
एक्चुअली ये हफ्ता काफी अहम है। वैसे तो आप कह सकते हैं कि थर्ड हफ्ता है महीने का तो ज्यादा एक्शन आता नहीं है, जितना डेटा आना होता है वो आ चुका होता है, बट ऐसा सच नहीं है इस बार, क्योंकि सबसे पहले तो 25 से 27 अगस्त के बीच जैक्सन होल मीटिंग होने वाली है यूएस की। अब हर साल एनुअल मीटिंग होती है, पिछले दो साल से वर्चुअली हो रही थी। आ, सारे global central banks, economist, thinkers आते हैं, मिलते हैं, आइडियाज शेयर करते हैं, पब्लिक स्टेटमेंट्स होते हैं आगे की इकोनॉमिक स्थिति को लेकर, सेंट्रल बैंक के एक्शन को लेकर। तो अब कोविड के प्रभाव के बाद निकलते हुए इकोनॉमीज पर आगे की क्या चाल रहेगी, क्या मंदी आएगी या नहीं, सेंट्रल बैंक्स का एक्शन कैसा रहेगा, इस पर नजर रहेगी। और इंपॉर्टेंट कमेंट्री आने वाली है 25 अगस्त को, तो फेड चेयरमैन पावल साहब भी बात करने वाले हैं, तो उसके बाद बाजार क्या डायरेक्शन लेते हैं वो इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये एक बड़ा इवेंट है। इसके अलावा काफी सारा डेटा आने वाला है यूएस से, मैन्युफैक्चरिंग डेटा आपके सामने आने वाला है। इसके साथ ही हम देखेंगे कि इन्वेंट्री डेटा आएगा, कंज्यूमर सेंटिमेंट डेटा आने वाला है, Q2 GDP के रिवाइज्ड आंकड़े आने वाले हैं, तीन बार रिवाइज होकर आते हैं तो ये दूसरा रिवीजन आने वाला है, नई घरों की बिक्री का आंकड़ा आपके सामने आने वाला है। तो कई सारे इंपॉर्टेंट डेटाज हैं जो इस हफ्ते आने वाले हैं, जो अगेन काफी इंडिकेटिव रहेंगे बाजार के लिए कि एक्चुअली इकोनॉमी की स्टेटस कैसा है इस समय और जो रिसेंट रेट हाइक्स हुई है उसका क्या इंपैक्ट आ रहा है या नहीं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है and of course Jackson Hole meeting है जिस पर सबकी नजर बनी रहेगी। यूएस के एक्शन की बात करें तो फ्राइडे को हमने देखा थोड़ा फिसलकर बाजार बंद हुए हैं, करीब 300 अंक गिरकर डाउ आपको बंद होते हुए दिखा। पूरे ही दिन थोड़ा दबाव बना हुआ था, एंड ऑफ द डे 300 अंक लुढ़क कर डाउ बंद हुआ है। Nasdaq की बात करें तो यहां पर ज्यादा गिरावट थी, दो परसेंट की वीकनेस आपने Nasdaq पर आती हुई देखी। तो ओवरऑल एक अच्छा सेशन नहीं था अमेरिकी बाजारों के लिए। थोड़ी मुनाफा वसूली आप आते हुए देख रहे हैं क्योंकि एक बड़ी रैली ऑलरेडी मार्केट्स में आ चुकी है। दूसरी बात है थोड़ा मंदी का डर है, जैसा हम पिछले हफ्ते भी बता रहे थे, कुछ जो डेटा आ रहा है वो इस समय इंडिकेट कर रहा है कि शायद यूएस इकोनॉमी की स्थिति उतनी हेल्दी नहीं है जितना एक बार बाजार को लग रहा था। तो ये दो तीन चीजें हैं जिसकी वजह से थोड़ा इंपैक्ट आपको आते हुए दिखा है। इसके अलावा ऑफकोर्स JPMorgan की एक रिपोर्ट आई है जो कह रही है कि फिलहाल यूएस में जो रैली होनी थी वो हो चुकी है और अब JPMorgan को लग रहा है कि आगे ये रैली सस्टेन नहीं होगी। अब होती है नहीं होती है पता नहीं, बट ये आपको एक फैक्टर्स हैं जो पिछले हफ्ते के एक्शन में आते हुए दिखे हैं। यूरोप में थोड़ा मिला जुला कारोबार रहा, वहां पर ज्यादा एक्शन नहीं था, बट भारी उठापटक जैसे आप बता रही थी कमोडिटी बाजार में हुई और डॉलर इंडेक्स का भी इसमें एक बड़ा रोल है, वापस 108 पर आ गया है, पांच हफ्ते की ऊंचाई पर है, तो जहां से गिरना शुरू हुआ था वहीं पर अब डॉलर इंडेक्स आपको वापस आते हुए दिख रहा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है और इसकी वजह से बाजार पर and of course commodity market पर बड़ा इंपैक्ट पड़ा है। सोने में आपने भारी गिरावट देखी है, फिसलकर वापस 1750 डॉलर के करीब आ गया है, एक महीने के निचले स्तर के आसपास आपको दिख रहा है। आ, उसके अलावा आपने देखा चांदी में पिछले हफ्ते साढ़े सात परसेंट की गिरावट आपने आती हुई देखी।
कच्चे तेल में बड़ा उतार चढ़ाव हुआ है और वापस 95 के आसपास आपको ब्रेंट आते हुए दिख रहा है। थोड़ी डिमांड की भी चिंता बन रही है इस समय। ग्लोबल इकोनॉमीज में स्लो डाउन के संकेत हैं, यूएस ही नहीं, चाइना, यूरोप, जर्मनी की अगर आप बात करें तो वहां पर थोड़ी चिंता हावी होती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल कमोडिटी बाजार की स्थिति अच्छी नहीं दिख रही है, सिवाय नेचुरल गैस के, जहां पर पिछले हफ्ते ऑफकोर्स हमने 10 परसेंट की तेजी देखी थी। और कुछ खबरें आ रही हैं कि एक बार फिर से गैसप्रोम नॉर्ड स्ट्रीम टू का सप्लाई तीन दिनों के लिए बंद करेगा कुछ मेंटेनेंस वर्क के लिए मंथ एंड में, तो वहां पर भी आपको रखनी पड़ेगी नजर। बेस मेटल्स में भी ज्यादा बड़ा एक्शन नहीं है, एग्री कमोडिटीज में भी दबाव है। तो ओवरऑल थोड़ा मुनाफा वसूली का सेंस है, थोड़ा मंदी की चिंता है, एंड ऑफकोर्स जो है जैक्सन होल सिंपोजियम है वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा इस हफ्ते सभी बाजारों के लिए।
ऑफ कोर्स शुक्रिया दीपांशु वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने।